हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं Rajma की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कप Rajma लिया है। ये मैंने दो तरह के Rajma मिक्स करके लिया है, आप चाहें तो कोई एक तरह का भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे रात भर पानी डाल के भीगने के लिए छोड़ दिया था। तो यहाँ पे Rajma हमारे अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुकर में Rajma लिया है और इसी के साथ में हम लगभग दो से तीन कप पानी डालेंगे। नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा, और एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। बेकिंग सोडा डालने से हमारे Rajma अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम इसे हाई फ्लेम पे लगभग दो विसल आने तक पकाएंगे और उसके बाद हम लो फ्लेम पे लगभग दस से पंद्रह मिनट पकाएंगे। अब जब तक हमारे Rajma पक रहे हैं तब तक हम एक मिक्सर ग्राइंडर का जार लेंगे और इसमें हम डालेंगे लगभग दो से तीन मीडियम साइज़ टमाटर। इसे मैंने चॉप कर लिया था रफली और इसे हम डालेंगे। इसी के साथ में हम डालेंगे लगभग दो हरी मिर्च जिसे मैं तोड़ के डालूंगी, और इसी के साथ में हम डालेंगे लगभग एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा। इसे भी मैंने कट कर लिया था छोटे-छोटे पीसेस में। इसे हम डालेंगे और इसे हम ढक्कन लगा के इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे टमाटर का पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। Rajma भी हमारे रेडी हो चुके हैं। इसे हमने ठंडा होने के लिए रख दिया था और ये देखिए हमारे Rajma एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस की तरफ चलते हैं और यहाँ पे हम एक बर्तन रखेंगे गरम करने के लिए और इसमें हम डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम होने के साथ में हम इसमें डालेंगे लगभग आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और इसी के साथ में हम डालेंगे लगभग एक चौथाई छोटा चम्मच हींग। ज़ीरा तड़कने के बाद में हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ प्याज जिसको मैंने बारीक, बहुत बारीक चॉप कर लिया था और इसे हम डालेंगे और इसे हम भूनेंगे। यहाँ पे प्याज को हमको ब्राउन करना है, मतलब हल्का सा गोल्डन कलर हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और प्याज को हम अच्छी तरीके से भूनेंगे। लगभग एक तीन से चार मिनट लग जाएगा और प्याज हमारे सुनहरे हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है और ये हल्के से सुनहरे हो चुके हैं। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो प्याज हमारे जल जाएंगे। अब हम इस स्टेज पे डालेंगे टोमेटो का पेस्ट जो हमने तैयार किया था और इसे भी हम भुनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कुछ ड्राई मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर।
अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। तो यहाँ पे कसूरी मेथी को मैंने हाथों की मदद से क्रश कर लिया था और इसे हम डालेंगे। लगभग एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी का इसमें फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, इसे स्किप मत कीजिए, इसे ज़रूर डालिए। अब हम इसे करेंगे मिक्स और अच्छी तरीके से हम भुनेंगे। यहाँ पे दो से तीन मिनट हम इसे भुनेंगे और इसके बाद में हम इसे ढक्कन लगा के लगभग एक तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे पकाएँगे। तीन से चार मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन हटाएँगे और चेक करेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा चम्मच की मदद से इसे चलाएँगे ताकि मसाले हमारे नीचे जले नहीं। अब हम वापस से इसे दो से तीन मिनट तक ढक के वापस से पकाएँगे। और यहाँ पे हमने ढक्कन हटा दिया है, आप देख सकते हैं तेल जो है वो ऊपर आ चुका है। इसका मतलब हमारा टमाटर और मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब हम फाइनली इसमें डालेंगे बॉईल किया हुआ Rajma. यहाँ पे हमने Rajma डाल दिया है। अब चम्मच की मदद से हम इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इसमें बॉयल आने का इंतज़ार करेंगे। Rajma बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, तो आप इसे ज़रूर एक बार बनाएं। एक बार आप बनाएंगे तो ये आपकी फेवरेट हो जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे लगभग आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और इसे भी हम मिक्स करेंगे। और अब हम इसे तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे पका लेंगे। यहाँ पे अभी Rajma को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमने मसालों को अच्छे तरीके से पका लिया था और Rajma भी हमारे एकदम सॉफ्ट हो चुके थे। हमारा Rajma मसाला बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसे सर्विंग बोल में निकालूंगी और ये देखिए, लग रही है ना बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनती है। आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे। आप भी इसे ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए।